अभी आप देख देए मेरे सिस्टर जोएंडर को जो के बिल्कुल नकारा तरीके से मैं कहूंगा के केबल को काट रहे हैं अभी आपको अभी यह व्लोग मिलेंगे ठीक है जी सीखते हुए और शिखाते हुए आपको अभी यह व्लोग मिलेंगे ठीक है जी सीखते हुए और सिखाते हुए और कोशिश करेंगे कि मैं अपने स्टूडन को एक अच्छे उस्ताद की ऐसी जो है न वो सिखा हूँ और आगे सीखना इन पर डिपेंड करता है तो कि मैं कहता हूँ कि अगर आपको गोल के भी पिलाया जाए लेकिन आप में वो काबलियत हो कि आप गोल के पी सको आप में वो काबलियत हो कि आप गोल के पी सको तो आपको गोल के पिलाने के लिए भी तियार हूँ जैसे मेरे अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें सब्सक्राइब करें और अपने फैमिली फ्रेंग के साथ शेयर करें और देखते हैं यह चैनल लाइफ विदका शुफ परदेशी को अभी आप स्कूर डाइबर से उठाओ को अब आपको इतना तरब नहीं होना क्योंकि मैंने नाइफ से उठा लिया था एक्सपीरियंस की बेस पर अभी आप जो नसीख रहे हैं तो इसलिए कोई बात नहीं आप स्कूर डाइबर से खा सकते हैं इसको तो आटो शीट को उतारते हुए नॉट बैड मतलब ज्यादा अच्छा भी नहीं हुआ और ज्यादा बुरा भी नहीं हुआ लेकिन माशालला फस्ट टाइम काटी है मैं कहूंगा नॉट बैड अच्छी कोशिश की है तो अभी हम लोग जो है ना आर्मण को काटेंगे से अबी मेरा इसिस्टेंट जॉइंड это को काटते हुए शेव आर्मड कितना काटना है उची ओपर जोर से जिस तरह मैं बो रहा हूं कितना काटना है आर्मड कितने अत्ता कटना चाहिए सोरी दुबारा बताइए और उची बोलिए कितना काटना है तू मिली हो तो वन मिली कटना है ओके वेरी गूड और यहां ठीक हो गया वेरी गूड वेरी गूड और एक आथ यूज़ करना है दो आथ नहीं और आरी बिलकुल नरम आथ से हलका सा जोर लगाते हुए पूरे कॉंफिडेंस के साथ जोना चलानी है अभी आप राइट लेफ्ट आके कहीं भी काड़ सकते हो क्योंकि अभी उस लेवल पर इतना तजर्बा आपको नहीं होगा आप एक तरफ से खड़े होके आप अपने दोनों हैंड जोना यूज़ करो लेकिन आइस आइस सा इन्शालह हो जागा इसलिए आप जिस तरह आपको असानी है आप उस तरीके से करो लेकिन एक्सों को चलाते हुए आपने एक हाथ यूज़ करना है वन हैंड बाकि आप राइट में और लेफ्ट में हो कोई बात लिए नो फ्राप्ण तो शोएब अपना पहला आर्मड मूव करते हुए अपना पहले आर्मड को मूव करते हुए उन्होंने शेब यहां से पकड़ी है और यह बस बस बाकि यह कोशिच कर रही है कि यह इस तरह नहीं आए बिलकुल यह यहां से कटना चाहिए ठीक है यह बिलकुल यह जो पीस आपका छुट गया है ना यह वाला यह यह बिलकुल यहां से आना चाहिए यह नेक्स टाइम यह कोशिश करनी है आपका आर्मड यह देख रहे हैं यह थोड़ी सी यह आप देख रहे हैं कि कटने के बाद में यह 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 चीज रह गई है क्यों यह इस यह इसका जो लाज पॉइंट है अर्मड का इस राउंड से यह कटना चाहिए था यह इतना पीस अभी आ गया है इसको कैसे कवर करें गई यह इसको कैसे कटेंगे करने का पताता हूं पर्मड सबसे पहले और मस और मड़ की कटिंग के लिए कि आपका हार्मड बिल्कुल जो है न वह सीधा कटे आपका आर्मड पुरा आप इस तरह लोग तोड़ा दूर से होके मैं भी नज़र आऊ हो अर्मृड सीधा कटने के लिए पहले आपका जो आट ओक आठेक हट है आपको आपकी आपकोường लगाते हो राूंड आपका विल्कुल एक दम सीधा राांड में आना चाहिए अकर आपका वह रांड अगा होगा कटिंग करने के लीए वो आपके लिए बड़ा खालफूल और मर्क mature करी किंग करने करनी लिए तो आउर टोप किश कर नीज लेकि 99% हो जाए और बाकी आगी आईए आप देख रहे हैं कि यह जो चीज यहां पर यह रह गई है इसको किस तरीके से अभी खत्म करना है अगर आप इसको काटने के चकर में पढ़ेंगे कि मैं यहां से दुबारा भी आरी के साथ काट दूद यह बहुत बढ़ा एक मतलब स करने के लिए यहां से हलका सा इसको को पुष करेंगे पूश करने के बाल और टॉफ जैकट को फोड़ा दबाएंगे ताके वह अपनी असक शकल में बैठ जाए और हमें कट लगाने के लिए नए कट के लिए नीचे वाले आर्मड के लिए हमें यह जगा जो है ना वो प्र प्रप्रेशन के लिए यहां से मिल गई है और अभी इंशाल्ला यह नीचे वाला आर्मड कटेगा लेकिन पहले आर्मड से एक्तियाद हो करनी है क्योंकि जो ना उसके नीचे दूसरी लायर होती है लेकिन दूसरा आर्मड अभी आपने 100% अच्छे तरीके से और बगैर इ अच्छे को सिखने के लिए मेरे चैनल को सब्स्राइब करें